जैन मच्चो चलिए आज हम लोग वोकाब में स्रीज को आगे पराते हैं छोतर स्रीज पर चलेंगे हम लोग प्रते तिन हम लोग 10-10 वर्ट कर रहे हैं यह आपको पता ही है अधिके जो सबसे पहला वर्ट है हम लोग का वो के है एपनी है यह इसको बोलते है ठीक है अधिके जैसे यहां पर अगर अभ्यान दीजेगा तो ए यह का मतलब क्या हुआ नॉट यह विदाउट होता है यह तो अभ्यानते ही है ठीक है अब देखे यहां जो है नी है इसका मतलब होता है ब्रीवीं सांस लेना ठीक है तो यह अगर हम लोग देखे तो इसका मतलब यह हो गया ठीक है इसका सेंस क्या होता है कि नॉट ब्रीवींग फर अ टाइम बीग यानि कि टेंपररेरी सेसेशन ओप ब्रीवींग ठीक है तो देखे इसी का जो मीनिंग हुआ मीनिंग क्या हो गया टेम्पोरेरी सेसेशन मतलब कि वह रुख जाना आप ब्रीधिंग इसी को देखो हिन्दी में कहते हैं ओस्वसन तर जök है MURन रहते हैं जीलेगों बाते हैं जीलेशां में गुक्ष सेसे महीं कि न की है में यह impresaं जाता है अब बात को उसनी को क्या कि बहुत है अब देखो ओढ़ों हीर राई हलका और स्ट बाहिए है अब जैसे हम लोग और सूसल ऑफ लिग और यह अगर आप देखेगा में वे मैं रॉपया मैं दोनों मैं आपसे पूछ हुए अख अ में लोगज़ का में र नीज सोसल तो तुम जानते ही हो चला अब सोसल यहां पर कैसा सफिक्स है यह एड़िटिव सफिक्स है तो कहने का मंदब यह हो गया कि अगर हमें इसके मीनिंग को देखें मीनिंग अगर इसका देखते हो तो इसका मीनिंग जो है मीनिंग क्या होगा भाई मीनिंग हो गया एंटी सोसल क्या हो गया सेल फिर्स टीकर अब हिंदी क्या हो गया भाई और सामाजी जो मिलने जुलने वाला अदमी नहीं है जो अन्फरेंडली टाइप का आदमी एप टेक है किस टाइप का अदमी है अन्फरेंडली टैप का आदमी उसी को क्या बोलते हैं हम लों ऑ सोसल सम्टाबशवा ते चलो बच्वा लिख लो इसको जल्दी अगला पुचलते हैं देखो अगला जो वड़ है अगला वड़ है अगला वड़ है असिमेट्री तो देखो इसका मिनिंग सीधे सीधे भी तुम कर सकते हो कि अ मतलब नॉट विदाउट सिमेट्री मतलब क्या होता है एक्विवेलेंस जिसमें कोई समानता नहीं हो आपस में तो वो क्या हो गया विसमता हो गया ठीक है तो देखो भी अगला वड़ है अमनों का नमबर तीन वो क्या है और सिमेट्री ठीक चलो देखो यह और जो है इसका मतलब किसे हुआ देखो विदाउट अब रूट तो यहीं है इसका ठीक सिमेट्री इसका मतलब क्या होता है एक्विवेलेंस ठीक है तो देखो मतलब सहाइब सहाथ यहाँ पर कि जिसमें कोई समान ठा Require नॉट सिमेट्रीक ठीक है विदाउट अश्य समेट्री तो क्या हो गया विसमता कि ते चलो वही मीनिंग क्या हो गया नॉर्ट सिमर्ट पेकर झाल नॉर्ट नॉर्ट पेकर भू दॉर्ट नॉर्ट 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 विर्ट वत्व थिर्ट विए वम् अब सम्झाब इसको उल्टा क्या हो जाएगा से मैं तो दिखो इसको हिंदी में क्या बोलेंगे हम लोग वी सम्ताव त्युक्त त्युक्त इसी को तरस्थ देदें वोलोगे था और सममीती यह कहा जाता है और सममीती चलो अब देखो आगला जो बढ़ है वो है और सिंक्रोन जान दो बाग तो यह देखो इसमें क्या क्या सामिल है और ठीक है मतलब नौट या विदावट ठीक सिन सिन सेम क्रोन पहले ही बता दिया है क्रोन का मतलब किसे है टाइम से ठीक है पस यानि कि जिसमें ऐसी टेंडेंसी है ठीक है यानि कि वो चीज जो की एक ही समय में नहीं हो रहा है ठीक है ओसम कालिक जिसको हम लोग बोलते है ठीक है तो चलो देखो इसको तोड़ते हैं ब्रेक करते हैं अगला क्या है से क्या मिनिंग हुआ इसका से देखो अगला क्या है क्रोन क्या मिनिंग हुआ इसका टाइम तिसके साथ जो जुरा हुआ है loyao यूएक है इतों जानते ही हुआ हो यह कौं सा सब्रेक्स है let buck busy bus यह जिसके साथ लग जाएगा उसको क्या बना एन जेकटी प्स बना देगा ति क्या हो गया यह देखो क्या हो गया, not happening at the same time, ठीक है, not happening at the same time, हिंदी में क्या बोलेंगे इसको हिंदी में बोलेंगे और समकालिक, क्या बोलेंगे और समकालिक ठीक है, तोल्टअ के हो जाएका इसका, कंटेंपरेरी ठीक है एंटर्णीम क्या हो जाएगा कंटेंपरेरी ठीक है यह जी आएगा चलो लिख लो क्लिए होंगे है चले अगला देखते है अगला अगर अब देखेगा अगला आफ देखेगा नमबर 5 देखो देखो, atheist, यह कई बार अगर आप देखेगा, इससी में, one word substitution में कई बार इसको repeat कर चुका है, atheist, जो देखो, यह मतलब क्या हुआ, note, अब देखो, इसमें क्या जो रहुआ है, थे, T-H-E, थे या थीयो का मतलब होता है, God, ठीक है, इस्ट, मतलब हुआ, कि उस सिध्धान्द में या उस चीज में विश्वास करने वाला, यानि God में नहीं विश्वास करने वाला आदमी, क्या कहलाता है, atheist, ठीक है, तो चलो देखो, अब इसको break कर लेते हैं, देखो, ए जो है, इसका meaning क्या हुआ, चला है, not, यह देखो, ठे ह या थियो है, समझा, इसका मतलब क्या होता है, God, इस्थ, यानि ऐसा करने वाला आदमी, यह यह यहाँ पर, क्या है, noun suffix है, ठीक है, ठे या थियो क्या हुआ, इसका root word हुआ, देखो, ए क्या हो गया, इसका prefix हो गया, ठीक है, तो इसका meaning क्या हो गया, चला, one, who, does not believe in God, believe in God, believe in God, अब इसी को हम लोग क्या का देंगे, non believer का देंगे, देखो, इसी के लिए क्या है, थाई बार यह भी पूछा आप से, पेगन है, पेगन आता है, देखो, इसी के लिए क्या है, सेकुलरिस्ट आता है, ठीक है, वो सारवर्ड है, दीची होगे, एथेिस्ट, ठीक है, चलो, ठीक है, देखो, चैठा नंबर जो है, वो है, अटम, अटम, ठीक, यह देखो, बारा आसान, ए, नॉट, टम मतलब क्या हता है, कट, मतलब क्या हुआ, कि इतना छोटा, इतना महीन कोई भी टुकरा, जिसको काटा नहीं जा सकता है, ठीक है, तो यह निखे हो गया, वो, परमानू, ठीक है, तो देखो, यहां अगर हम लोग देखें, तो देखो, ए जो है, इसका मतलब कि एक है और फिर देखो टॉम है रूट है इसका कट टॉम क्या है यह देखो नाउन है है यह नहीं कहने का सेंस यह वाक जिसे काटा नहीं जा सकता तो काटा नहीं जा सकता कि इसका मतलब क्या है भई क्या होगा ओलेकिल ग्रेंड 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 में तो ग्रेंड के आकार का इसा नहीं कि यहां कर रहें क्या नाच अब यह देखो इसी को हिंदी में हम लोग क्या बोल देते हैं इसी को हिंदी में हम लोग बोलते हैं परमानू ठीक है क्या बोलता है परमानू यह तो बहुत सिंपल सब्द है हैने चला चलो ठीक तो इसको ऐसा करते हैं इसको देखी लिया होगा बता ही दिये जान दे ही हो इसको मिटा देते हैं च अगला देखो हौ त्रफी रूट क्या है इसका प्रफी प्रैफेक्स क्या है इसका ओ है ना देखो आ का मतलब क्या हुआ नौट या विडाउट ठीक ट्राफी मतलब होता है Nutrition Without Nutrition अब इसका मतलब क्या हुआ यानि कि जिसमें पोशन नहीं है यानि कुपोशन है कमजोरी है च्छै है डीजेनरेशन है ठीक है उसी हो क्या बोलेगे हम लोग आट्राफी ठीक है तो देखो चल इसको प्रेक करते हैं देखो और विदाउट हो गया अब यहां देखो क्या लगा हुआ है ट्राफी इसका मतलब होता है नरेश्मेंट या निट्रेशन नरेश्मेंट या निट्रेशन कि यह नहीं करने का सेंस यह वह सीधा सीधा अगर हम लोग देखें तो विदाउट निट्रेशन जैसे कोई भी पार्ट ऑप दो बोडी जो है विदाउट निट्रेशन अगर है तो उसके लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं ठीक अब इसी को अगर साब्दिक रूप मे अगरे तो क्या हो जाएगा डी जन्रेशन तो अब देखो क्या हो जाएगा डेविलीटेशन क्या हो जाएगा विकनिंग क्या हो जाएगा बताओ डिक्टरियेशन या कम जोड़ी समझ गया चल चला लिखो इसको जाएगा चली आगला देखता है अब हम लोग चलेंगे अगले पर देखो ए या एन वाला तो हम लोग देख लिए अब देखो कि अगर कोई के साथ में एसी या एसी आर प्रफिक्स के रूप में लगा हुआ है ठीक है तो उसका मिनिंग होता है साप या बिटर था ना तीखा पंजर ठीक है तो चलो देखो अब हम लोग जो अगला बात करें अगला देखो इस स्रीज में जो अगला वर्ड है वो क्या है एस अबिक्स ठीक है इसमें क्या क्या है देखो तो एक इसका मदब क्या हुआ साप या बिटर और बिक्स यानि बिटर प्रभावाला ठीक है तो देखो कि एसी कि साप और बिटर अबिक्स या बिक्स या बिक्स या वो चला अए फैर यह नहीं कहने का मतलब यह हुआ जो कि सीधा सीधा फोत्राइट बोलता है असपस तोर पर यह खटा है तीखा है तो सब को क्या बोलता है सब भी अब देखो एक छोर्ण और लिए अस्टाम आंड तोर्ताइट अां लिए हैन? तीखा और पस्थ तोर तो अब देखो इस आधार पर अगर हम लोग देखें तो क्या हो जाता है सब्सक्राइब करें देखोगे तो भी साप्टी है ठीक है विटर भी है ठीक है पंजेंट भी है यह यह एक्रिट लगभूब बराबर है एसे टीक भी है नहीं सावर भी है ठीक है एक्सेटर ठीक अब देखो इसी से मिलता है जुद्धा वर्ड है क्रेडर क्या है अक्रिट एसी यार एक्रा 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 कभी मतलब क्या है बताओ साफ्य बिटर ठीक है एडर यह जिसका प्रभाव जो है वो तीखा है यहां देखो पेसिया क्या हो गया इसके साथ में यह सफिक्स लगा हुआ है एड्जेक्टिव सफिक्स कौन सा सफिक्स है एड्जेक्टिव सफिक्स इसका मतलब क्या हुआ है यह जिसके साथ में लगेगा ना उसको क्या बना देगा उसको एड्जेक्टिव बना देगा ठीक है यह चीज वही है बही यह निन बितर शर्बिक शबोर पंजन्ट शिदिलस शिदिक टीक अब यहां जैसे निया अंप्लीजेंट भी यह जोड सकते थे नॉट प्लीजेंट ठीक है यह सरा चीज है नॉट प्लीजेंट यह कहने का मतब यह हुआ कि जिसका गंत बहुत तिप्र होता है एक्रेट ठीक है मेलोडोरस होता है यही देखो यहां पुझे है मेलोडोरस है मेलोडोरस एक साथ बोलेंगे तो ठीक है अन्प्लीजेंट होता है वह क्या हो गया एक्रेट हो ठीक चलो इसको जल्दी से उतार लो चला चलिए अगला देखते हैं देखो अगला दीवर्ट है वह है एक्री मोनियर्स है ना देखो इसमें क्या है अब अठीक है अब जैसे य लगा Bakवन अलास में ठीक है मनलोग उसके पेले कॉंसोनेंट है अब उसके साथ में अगर मनलों उसको हम जोडते हैं या असको जोडते हैं तो वही आई में चेंज हो जाता है ठीक तो दीखो, एक्रा मतलब क्या हुआ, बिटर ठीक है, आ ये मौनी जो है, इसका मतलब क्या होता है, फिलिंग, टीक है, बिटर और a strong feeling against someone, ठीक है, रूखा बन जो कहा थे, तो देखो, यहां पर सबसे पहले क्या आगया, एक्रा ठीक, क्या हो गया मिनिंग इसका, बिटर, ठीक अब देखो क्या है इसके साथ रूट वर्ट क्या है मौनी इसका मंदब क्या होता है फीलींग ते अब इसके साथ में क्या है अस मौनी तो ही गया अस यह जो है यह एड्जेक्टिब सफिक्स है यह जिसमें परवर्ती हो किसी के प्रती रूखे पन का बिटर फीलिंग का ठीक है ते क्या हो गया इसके स्वेक्टरखे है बिटर्पिया आजेञे विटर्पिया Av tutto है बिटर्पिया हुँ थिक या नि कहने का मतलब क्या हुआ है क्या बोलेंगे इसको रूखापन फिक कै जिसे हुआ पोलेंगगे हम लोब रूखापन सभा अब जैसे देखो अब दो काने का सेंस क्या हुआ कि जैसे क्या गाटी बिची टीक है चल लेकलो यह वोड जो है काफे रेलेवेंट है स्को लेकलो लेकलो दो मिटा नस्ती तंचेंज और दो मौर्द अ वेलिंट इस विसका से pirates नाही तेन प्रिण टीक है यह चीज है अब चलो देखते हैं देखो जैसे आगे से एडिटोरियल लमडू को करेंगे तो उसके लिए क्या आया कि आप लोग को क्या करना है कि टेलीग्राम जो है मेरा रमेज सर्माज ओनलाइन इंगलिस टेलीग्राम से आपको जोर्ना होगा टेलीग्राम पर समस्के बाद को और फिर जो है है उसको अब टेस्टहों लेना होगा तो उसका भी पीडिएप जो है वह हम टेलीग्राम पर डाल दिया करें समझ गए तो टेलीग्राम से आप लोग जुड़ जाइए और फ़र जो है टेस्स सेरीज भी जैसे बैंक का है या ससी का है सबका सिलसिलेवाट ढंक से लेंगे और जिससे की सबका सब लाभानवित हो जो अड्मिटेड है जो नहीं भी है अब देखें एप के बारे में कुछ बच्चों ने यूट्यूब पर कमेंड किया है तो आप आप डाउन्लोड कर लिए और उसके बाद क्या है कि आपका जो बैस कोड है वो खुद से हम सेंड करें तब आप लिंक होईएगा केवल डाउन्लोड करने से नहीं होता है लिंक जब तक नहीं भेजेंगे जो दिया जाएगा और फिर आप जो है उसमें अटास्ट हो जाएगा उसकी चिंता नहीं करनी लेकिन पहले जो है अगर आप नहीं भी मान लीजे डाउन्लोड किये हैं तो आपका नाम जो है वह हमारे पास आजाएगा जो टक्नीशन है वह अलड़ी कहा है कि आपको जिस बैस क पूड आपके पास चल गया फिर आप जो है ऑनलाइन हो जाएगा और फिर आप देखिएगा ठीक है यह जी ध्यान में रखना है समझ गया और जैसे मैंने कहा एडिटोरियल की बात तो आगे जो भी यह आएगा वीडियो आएगा उसमें बता देंगे किस डेट में तो एड पीडियेफ है हम टेलीग्राम पर डाल देंगे एक बार फिर से समझा दे रहा है टेलीग्राम जो है उसका लिंक वैसे मेरे फेस्बूप अडिपर दिया हुआ है इसे स्रमे सर्माज ऑनलाइन इंग्लिस क्लासेश करके है वह उससे आप लिंक हो जाएगे टेलीग्राम से अ आराम से आप देखिएगा ठीक है और उसको हम लोग डिसकस कर लिया करेंगे यही बाद टेस्सरीज के भी मामले में होगा ठीक है बच्चों जय हैं जय भारत